हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बड़े, वो भी बहुत ही सुपर टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट। ये देखिए ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट बड़े हमारे बनकर तैयार होंगे। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना घर की चीज़ों से तो बहुत ही बढ़िया लाजवाब बड़े हमारे बनकर तैयार होंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। उसके पहले आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल बटन को भी ज़रूर क्लिक करिएगा। तो बड़े बनाने के लिए ना यहाँ पे हमने लिए हैं दाल। ये है उड़द दाल जो घर में नॉर्मल यूज़ होती है बड़े बनाने के लिए। और यहाँ साथ में हमने लिया है मटर की दाल। आप चाहें तो सिर्फ उड़द दाल से बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो सिर्फ मटर दाल से भी बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भीगी हुई उड़द दाल और एक कटोरी भीगी हुई मटर की दाल लिया हुआ है। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए हमें ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेना है और इसका एक पेस्ट बनाना है। और इसका पेस्ट थोड़ा सा थिक बनाना है, बहुत रनी पेस्ट नहीं बनाना है। तो चलिए पहले मैं सारे दालों को इसमें डाल लेती हूँ जितना एक बार में आ जाएगा। उसके बाद इसको पीस लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका किस तरीके का पेस्ट हमें चाहिए होता है। बड़े बनाने के लिए जो पेस्ट होता है ना वो बिल्कुल टाइट पेस्ट चाहिए, बहुत ज़्यादा रनी हो जाएगा तो बड़े आपके सही नहीं बनेंगे और आपको बनाने में भी परेशानी होगी। तो इस तरीके से दाल को पीसना है, बिल्कुल पानी का यूज नहीं करना है। इस तरीके से दाल को टाइटली पीसना है। अभी इसको हमें अच्छे से फेंट लेना है। तो आप चम्मच का यूज़ कर सकते हैं, हाथ का यूज कर सकते हैं इसको फेंटने के लिए। जितना आप इसको फेंट कर बनाएंगे बड़े आपके उतने ही बढ़िया और इतने ही फ्लफी फूले हुए बनते हैं। तो ये देखिए मैं इसमें से सारे बड़े नहीं बनाऊंगी, मैं इसमें से बाकी और भी रेसिपीज़ बनाऊंगी, उसका वीडियो आप चाहें तो देख सकते हैं। थोड़ा सा फेंटने के बाद इसको हम 10 मिनट रखेंगे और 10 मिनट बाद हमें जितनी दालें चाहिए थी हमने उतना ले लिया है। और अभी हम इसमें कुछ मसाले मिक्स करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक छोटी चम्मच जीरा डाल रही हूँ। इसके साथ यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डालूंगी। बड़े में नमक बहुत ध्यान से डालना है। आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। इसके साथ मैं यहाँ पे एक पिंच हींग डाल रही हूँ। हींग का टेस्ट अगर लाइक करते हैं तो ज़रूर डालें, क्योंकि बड़े में हींग का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ। इसके साथ यहाँ पे मैं डालूंगी कटा हुआ हरा धनिया। इतने मसाले बड़े में हमारे इनफ होते हैं, तो इतना ही मसाला यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आप बड़ा बनाने में कुछ और मसाले का यूज़ करते हैं या फिर कुछ यूनिक चीज़ें डालते हैं तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अभी इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। ये चम्मच से नहीं मिक्स हो पाएगा तो हम इसे हाथ से अच्छे से फेंटेंगे। तो इसको ना हम हाथ से बढ़िया तरीके से फेंट लेते हैं।
फ्रेंड्स, हमारी वीडियो देखते हुए अगर आपको कुछ लगता है कि इसमें और बनाना चाहिए और डालना चाहिए या फिर आप किसी और तरीके से बनाते हैं कोई भी रेसिपी, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप किस तरीके से रेसिपीज़ बनाते हैं। तो ये देखिए, हमने इसको फेंट लिया है। हाथ थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे या फिर थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और हम इसके बड़े बनाकर देख लेते हैं। तो इस तरीके से बॉल बनाते हुए हम बड़े तैयार करेंगे। जब दाल आपकी थिक पिसी हुई होती है तो बड़े बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो बीच में यहाँ हम थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि ये बड़े दोनों साइड से अच्छे से पक जाएं। यहाँ पे हमने मीडियम टू लो फ्लेम पर तेल को गरम किया है और इनमें हमें सारे बड़ों को एक एक करके डालते हुए फ्राई कर लेना है। तो बहुत ही सावधानी से सभी बड़ों को तेल में डाल देना है। ये देखिए, हमने सभी बड़ों को इस तरीके से ऑयल में डाल दिया है और जब ये एक साइड सिक जाएंगे ना तो ये अपने आप तेल से ऊपर आने लगते हैं और जब ये ऊपर आने लगें तब हम इन्हें दूसरी साइड पलट लेंगे। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम ना बिल्कुल लो रख लेंगे ताकि ये बड़े ना अंदर से भी और बाहर से भी दोनों तरीके से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। अगर हम हाई फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से बहुत जल्दी सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए, दोनों तरफ से हमने चलाते हुए इसको अच्छे से पका लिया है और मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ। बड़े काफ़ी अच्छे पके हुए लग रहे हैं, इनका कलर भी बहुत सुंदर लग रहा है और ये देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। ये देखिए, बड़ा हमारा बनकर हो गया है तैयार। अब हम इनको निकाल लेते हैं और इसको हरी चटनी के साथ, दही वाली चटनी के साथ, दही तड़का के साथ हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए, बड़ा हमारा बनकर तैयार है। तो आप जिस तरीके से चाहें इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे दही बड़ा बना सकते हैं या इसे नॉर्मल चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? उम्मीद करते हैं ज़रूर पसंद आई होगी।